दोस्तो जब भी आप अपने Google Page से रुपय ट्रांसपर करते हैं, जैसी कि मैं यहाँ पर एक रुपय ट्रांसपर करा हूँ, रुपय एक तो ट्रांसपर हो गया, लेकिन हम इस पर किलिक करके, यहाँ पर बेंग को सिलैट करूंग, जो भी बेंग कि हमारी ठीक है, भी आपको ये problem आ रही है तो आपको इस video को पूरा देखना होगा इस video को पूरा देखने के बाद आपकी जो problem है वो fix हो जाएगी ठीक है तो चलिए सबसे पहले हम यहां से बिलकुल बाहर निकलते हैं ठीक है इस तरीगे से जिसमें कटके यहां से बाहर निकलाया तो यहां पे सबसे पहले एक condition यह है कि आपका जो मुवाल नम्मर bank से जो link है ठीक है वो मुवाल नम्मर उस phone में होना चाहिए जिस phone से आप transaction कर रहे है ठीक है इस phone में होना चाहिए नम्मर दू condition यह है कि आपका account नया नहीं होना चाहिए अगर आपका Google पे account नया है तो आपको यह problem हो सकती है अगर पुराना है तो आपको क्या करना यह भी बताऊंगा तीसरी condition क्या है यहाँ पे आप धाई लाक से ज़्यादा और पे transfer नहीं कर सकते हैं UPI limit पे आप क्लिक करके चेक कर सकते हैं कितनी limit है आपके ठीक है बेंक से ठीक है तो आपको यह सारी चीज़ें वाद यह सारी चीज़ें आपकी से हैं फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप यहाँ अब फिर लोगों पर टेप करेंगे यहां बेंक solve हो जाएगी मेरे phone में ये problem इसलिए आ रही है क्योंकि दोस्तों मेरा account नया है मैंने आज ही इसे create किया है इस smartphone में ठीक है तो फिलाल इस video में लेता हूं विदा आपकी जो भी जानकारी जो आप लेना चाहते तो मैंने आपको बता दिये मिलता हो गिली वीडियों तब तक इस वीडियों इतना ही जाए हिल्द